आज हम आपके लिए लाए हैं अकबर बीरबल की मज़ेदार कहानियों में से एक कहानी, उड़ गई चिड़िया फुर्र। एक बार बादशाह अकबर को कहानियाँ सुनने का चस्का लग गया। इसीलिए उन्होंने अपने दरबारियों की पारी बाँध दी, जो उन्हें हर दिन आकर कहानी सुनाने लगे। अकबर को जल्दी नींद नहीं आती थी, इसीलिए वे देर रात तक लंबी कहानियाँ सुनना पसंद करते थे। किसी भी कहानी से उनका मन जल्दी नहीं भरता था। शुरुआत में सभी दरबारियों ने उन, उन्हें प्रभावित करने के लिए दिल खोल कर लंबी लंबी कहानियाँ सुनाई, लेकिन धीरे धीरे वे सभी परेशान होने लगे। लेकिन बादशाह से यह कहता कौन? डर के मारे सबकी ज़ुबान बंद थी। सबको बस इंतज़ार था उस दिन का जब बादशाह का कहानियों से चस्का ख़त्म हो जाए और उनका इस आफत से पीछा छूटे। फिर एक दिन बीरबल की कहानी सुनाने की बारी आ गई। वह बादशाह अकबर के कक्ष में गए और उन्हें कहानी सुनाने लगे। अकबर की बीरबल से अन्य दरबारियों की तुलना में अधिक अपेक्षा थी। बीरबल ने अकबर को छोटी छोटी कई कहानी सुनाई, लेकिन अकबर का मन नहीं भरा। उन्होंने बीरबल से कहा, बीरबल, तुम हमारे सभी दरबारियों में से सबसे बुद्धिमान हो। तुम हमें कोई लंबी और सबसे हटकर कहानी सुनाओ जो हमने कभी ना सुनी हो। बादशाह का हुक्म मानना बीरबल का कर्तव्य था। उसने जी हुजूर कहकर कहानी सुनाना शुरू कर दिया। अकबर भी बड़े ध्यान से कहानी सुनने लगे। जब भी बीरबल कहानी समाप्त करने का प्रयास करते, अकबर कहते और फिर फिर बीरबल को उसमें कुछ और किस्से जोड़ने पड़ते। ऐसा करते करते रात हो गई। बीरबल को अब नींद आने लगी। वह घर जाकर सोना चाहते थे, लेकिन अकबर की आँखों में नींद कोसों दूर थी। वे बड़े चाव से कहानी सुन रहे थे और बार बार और फिर कहकर कहानी ख़त्म होने ही नहीं दे रहे थे। बीरबल को अब समझ में आ गया कि बादशाह ऐसे नहीं मानेंगे, उसे कुछ ऐसा करना होगा कि खुद वे उसे वहाँ से भगा दें। कुछ सोचने के बाद वह बोले, जहाँ पना, मैं अब आपको एक नई और सबसे हटकर कहानी सुनाता हूँ। यकीन मानिए, आपने पहले कभी ऐसी कहानी सुनी नहीं होगी। अकबर की यह सुनकर उत्सुकता और बढ़ गई। फिर बीरबल कहानी सुनाने लगे। एक समय की बात है, एक गाँव में एक किसान रहता था। उसने अनाज रखने के लिए एक बड़ी सी कोठरी बना रखी थी। उस कोठरी में उसका अनाज सुरक्षित रहता था, लेकिन उस कोठरी में एक छोटा सा छेद रह गया था, जिस ओर किसान का ध्यान कभी गया ही नहीं था। एक दिन एक चिड़िया उस छेद में से अंदर जा घुसी और कोठरी में से एक दाना लेकर वहाँ से फुर करके उड़ गई।
अकबर उत्सुक होकर बोले, और फिर? फिर दूसरी चिड़िया आई और वह भी कोठरी में से दाना लेकर उड़ गई फुर्र, बीरबल बोला। अकबर ने फिर से पूछा, और फिर? फिर तीसरी चिड़िया आई, वह भी कोठरी में से दाना लेकर उड़ गई फुर्र, बीरबल बोला। अकबर जब भी अब फिर और फिर और फिर करते, बीरबल कह देते, फिर एक और चिड़िया आई और दाना लेकर उड़ गई फुर्र। अकबर को और क्या और क्या करते करते और बीरबल को फुर फुर करते करते बहुत समय बीत गया। कहानी फुर से आगे बढ़ ही नहीं रही थी। आखिरकार अकबर को गुस्सा आ गया। ये क्या फुर फुर लगा रखा है, आगे की कहानी बताओ। जहाँ पना आप इतने में ही तंग आ गए? कोठरी के बाहर तो करोड़ों चिड़िया इकट्ठी हो गई हैं। ये सब एक एक करके कोठरी के अंदर जाएँगी और दाना लेकर उड़ जाएँगी फुर। आपके कहे अनुसार ये कहानी हटकर और लंबी भी है। फुर फुर सुनकर अकबर का पहले ही दिमाग खराब हो चुका था। बीरबल की यह बात सुनकर उन्हें और गुस्सा आ गया और वे चिल्लाकर बोले, ये क्या बकवास लगा रखी है, नहीं सुननी ऐसी कहानी, चलो भागो यहाँ से, अब मुझे सोना है। जैसा जहाँपनाह का आदेश, कहकर बीरबल मंद मंद मुस्कुराते हुए वहाँ से चले गए। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि बुद्धिमानी से काम लेने पर हर समस्या का हल निकल सकता है।